What's up guys, this is Guru Mann. आज लेट्स टॉक के ऊपर मैं बात करने वाला हूं LOWER BACK DISC INJURY के बारे में। आप लोगों ने बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा है, आज मैं आपको अपनी एक कहानी बताता हूं इसके पीछे, और, और इसके अंदर आपको सारे आंसर मिल जाएंगे जो आपको शायद बाहर कभी नहीं मिलेंगे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरी LOWER BACK DISC INJURY हुई थी 2010-11 के पास, और मैं उस समय one of the worst time से वैसे भी निकल रहा था फाइनेंशियली, और उसके बाद फिजिकली ये पेन जो मेरे ऊपर आई इसने मुझे तहस नहस कर दिया। बट मैं मेंटली बहुत स्ट्रांग हूँ, जिसके कारण मैं अपने आप को आज 100% ठीक कर पाया हूँ। तो कहानी बताता हूँ क्या हुआ, कैसे हुआ, किस तरह से मैं ठीक हुआ हूँ। 2010 से पहले मैं काफ़ी हैवी लिफ्ट करता रहा हूँ, काफ़ी हैवी। बहुत लोग आज की डेट के अंदर, आपने मुझे यूट्यूब में मुझे बाद में देखा है, तो I was kind of very more strong and more buffed guy, more than 200 pounds weight, काफ़ी मैस, क्योंकि हैवी लिफ्ट करता था। जैसे मैं ओल्ड स्कूल लिफ्ट लिफ्टर हूँ, बैक 97 से मैंने जिम शुरू किया, तो इसीलिए मैंने उस दौरान जो मेरी स्ट्रेंथ काफ़ी बिल्ड हुई थी। आ, तो 2010 से पहले मेरी deadlift, squat, barbell curl, chest press, shoulder press, ये एक्सरसाइजेज मैं काफ़ी हैवी लगाता रहा हूँ। काफ़ी थिकनेस मेरे मसल की इंक्रीज हुई, क्योंकि जब आप जितनी आपकी स्ट्रेंथ अच्छी होगी उतना ही आपका साइज बढ़ेगा। You know, simple, size follow strength. So 2010 and और 2011 जैन, दिसंबर जैन की बात है, ऑलमोस्ट ख़त्म हो रहा है 2010। तो मैं अपने दोस्तों के साथ एक्सरसाइज कर रहा था और स्क्वाट डे था। तो नॉर्मली जो मैं एक्सरसाइज करता आ रहा हूँ उससे हमने उसमें ज़्यादा ऐड किया। I remember that 50 pound extra last set था हमारा, और प्लेजेंटन सिटी में मैं रहता था और फिटनेस 19 नाम का जिम था। तो वहाँ पर मैं शाम को एक्सरसाइज कर रहा था और उस एक्सरसाइज के दौरान पहला सेट, दूसरा सेट, तीसरा सेट, चार सेट लगाए, तो पांच सेट थे हमारे हैवी।
एंड आप देख लो फाइव बाय फाइव जैसा सेट था। तो मेरे साथ एक काला था और एक बड़ा गोरा था और एक मेरे साथ चाइनीज़ था, तो वो ठीक था, मतलब नया था। और दो लड़के काफ़ी बड़े थे, मेरी एज के थे, स्ट्रॉन्ग थे, मेरे से भी बीस पाउंड हैवी था वेट, और काफ़ी हैवी डेडलिफ्ट स्क्वाट हम लगाते आ रहे हैं। तो उस दौरान मैं स्क्वाट का जो लास्ट सेट था उसके लास्ट रेप में, मतलब तीन तीन प्लेटें डाली हुई थी। You probably don't know, back in days I used to lift really heavy. तो आप देख लो कि तीन प्लेटें 45 पाउंड की इस तरफ और तीन 45 पाउंड की प्लेट की स्क्वाट का मैंने last rep, I think third rep था, एक सही दो सही, थर्ड जब नीचे गया उठा नहीं गया और आवाज़ आई टिक, तो ऐसा लगा जैसे टूट गया कुछ, एंड वेट पीछे गिरा दिया और अपना कमर पकड़कर मैं खड़ा हुआ और पाँव रख रहा हूँ बहुत धीरे धीरे, ये क्या हो गया, लेकिन अभी मूव कर पा रहा अपने आप को। तो मैंने उनको बोला I think I need to go home, I need to go home. तो I remember कि मेरे से कार नहीं चली, क्योंकि मैं कार तक पहुंचा तो मैं लगता है मैं बैठूं कैसे, मुझे पकड़ना पड़ेगा। सो, मतलब है कि आप कुछ भी कर रहे हो, पेन हो रही है, बहुत ज़बरदस्त पेन। तो उस दौरान आ, मेरा दोस्त था एक, उसने मुझे ड्रॉप किया घर में, और घर पहुंचा तो मुझे मालूम नहीं मैं मतलब गाड़ी से कैसे उतरा मुझे मालूम नहीं, ड्रैग कर कर मैं घर पहुंचा और अंदर गया, और उसके बाद समझ लो कि वो पेनफुल नाइट वो कभी नहीं भूलेंगी। और नेक्स्ट डे सुबह, उसी दिन नेक्स्ट डे सुबह अपॉइंटमेंट लेकर डॉक्टर को सीधा मिले और वेंट टू हॉस्पिटल। हॉस्पिटल गए और उन्होंने एक्सरे किया, पेन किलर दिया, और एक्सरे के बाद रिपोर्ट आई, डॉक्टर ने कंसल्ट बताया कि आपकी जो L four L four है एल फाइव डिस्क है वो DISC BULGE है, डिस्क कंप्रेस हो गई है, और जो लिक्विड होता है डिस्क प्रेस करने के बाद बाहर आ गया है। आपकी जो स्टेज इस समय है, ये स्टेज आपकी दो है और तीन के पास हो आप, तो मतलब है कि ये पुराना बिल्ड हो रहा है और आज टाइम आया क्लैक हो गया। मतलब काफ़ी टाइम से जैसे हम हैवी लगा रहे हैं लगा रहे हैं, फॉर्म ख़राब नहीं थी, ख़राब फॉर्म में आप इतने साल एक्सरसाइज लगानी मुश्किल है यार। मैं फिटनेस फील्ड के अंदर वो फॉर्म का ध्यान देते हैं, जब आप सारे स्ट्रांग लोग लगाते हैं, इट्स ऑलवेज अकेला बंदा पहली बार लगा रहा हो तो फॉर्म ख़राब होगा, लेकिन एक्सपीरियंस बंदा लगा रहा हो साथ में अदर एक्सपीरियंस बंदों के साथ, तो फॉर्म जो है वो प्रायोरिटी रहेगी। तो फॉर्म ठीक थी, टाइम ख़राब था। और ईगो होती है, आप किसी और के साथ जब लगा रहे हो तो आप उसके साथ बराबरी करते हो, करने की भी कोशिश करते हो कभी कभी तो वो भी एक गलत पॉइंट हो जाता है। And that's what happen in my case. मुझे लग रहा था उस समय कि मैं थ्री तीन प्लेटें ना लगाऊं, क्योंकि मैं दो प्लेट और 25 से 35 पाउंड लगा लेता हूँ easy, five to seven reps. Why would I go for three plates and three reps? And I did that and सही लगी, लेकिन वो जो ट्रिक हुआ तो उसके बाद उठा नहीं गया। तो उसके बाद डॉक्टर की रिपोर्ट आई, डॉक्टर ने बोला भी एक्सरे है तो आपको क्या करना पड़ेगा, हमें आपका बैक की आ, हम आपको दो ऑप्शन हैं हमारे पास, आ, आप हमें सर्जरी कर सकते हैं और वो डिस्क फिक्स कर देंगे। अब बिल्कुल मैं नया इस मामले में कि ये डिस्क है क्या, क्योंकि स्केलेटन तो अभी पढ़ा ही नहीं मैंने। ये समझ लो कि स्केलेटन का अभी पढ़ा ही नहीं की, मतलब मालूम है लेकिन डीप इंफॉर्मेशन नहीं है इसके बारे में, हाँ ना बोलना भी मुश्किल होगा मेरे लिए। और खर्चा तो खैर बहुत होता है, इंश्योरेंस है आपकी, फिर भी आपको पे तो करना पड़ता है। और उसके बाद उन्होंने बोला कि हम आपकी रीढ़ की हड्डी में स्टेरॉयड का शॉट देंगे, इतना बड़ा टीका लगाते हड्डी में, जिससे आपकी पेन जो है ख़त्म हो जाती है, तो लगभग वो देंगे और आपको पेन आपकी चले जाएगी एंड you be fine. तो मैंने बोला कि I need little time and तो उस दिन मैं डिस्चार्ज हो गया था, तो तो मैं घर में रेस्ट करने, उन्होंने बोला कुछ नहीं करना, जिम नहीं जाना आपने, बस आप रेस्ट करें। तो डॉक्टर का यही था कि जिम नहीं जाना, आप रेस्ट करें। अब उस शाम से, अगले दिन की शाम से मेरे हाथ में सिर्फ लैपटॉप और all I was doing is searching, reading, देख रहा हूं क्या है। Even I am I have ordered online few books regarding back. और अगले तीन महीने तक मैं जिम नहीं गया, दो पौने तीन महीने बिल्कुल जिम नहीं। और उस दौरान मैं रिहैब की थोड़ी सी एक्सरसाइज करता था, स्ट्रेचिंग, क्योंकि बहुत पेन होती थी सुबह, ब्लड फ्लो जो, क्योंकि you have to exercise your lower back disc blood flow के लिए। तो उस तीन महीने में मैं body weight, cat cow, stretching, back stretching जैसे आसन ऐसे करता रहा हूं। और मैं ग्राउंड पर सोता था नीचे, मतलब बेड, क्योंकि बेड में गद्दा होता है काफ़ी, गद्दा सेट नहीं आता क्योंकि you want your back to be straight. और मुझे याद है कि मैं ग्राउंड पर पिल्लो अपनी टांगों के नीचे रखकर और ग्राउंड पर ढाई महीने सोया और बैठा भी नहीं गया क्योंकि बैठने पर पेन होती थी। और उस तीन महीने के दौरान काफ़ी सर्च के बाद I found out I need to meet chiropractor.
कायरोप्रैक्टर डॉक्टर होता है जो हड्डियां का डॉक्टर है, और जो नॉर्मल डॉक्टर होते हैं हॉस्पिटल में वो मेडिसिन के होते हैं, उन्होंने मेडिसिन स्टडी की होती है। कायरोप्रैक्टर ने बोन्स को स्टडी किया है। तो इसका मतलब है कायरोप्रैक्टर का जो ट्रीटमेंट है, ना तो इसके अंदर दवा है, ना कोई टीका है, ना कुछ नहीं है। ये एक चीज जब मैं कायरोप्रैक्टर से मिला तो उससे बात की, और कायरोप्रैक्टर में याद है डॉक्टर कोरी, और वो एक्स बॉडी बिल्डर थे काफ़ी कैलिफोर्निया लेवल के। तो जब उनसे मिला, उनसे बात की, वो कहते ये चीज़ें बहुत नॉर्मल होती है जिम के अंदर। Even he had some back issues and lot of his friends have back, that's part of it. Doctor के पास आपने ट्रीटमेंट किया? मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, मुझे डॉक्टर ने ये सजेस्ट किया, लेकिन मैं तो अगले दिन उसके पास गया ही नहीं डॉक्टर के पास। इवन डॉक्टर का फॉलोअप ईमेल आई, लेकिन मैं गया नहीं, क्योंकि मैंने ना तो सर्जरी करवानी है और ना ही मैं टीका हड्डी पर लगवाऊंगा पेन किलर का, क्योंकि वो टेम्परेरी है। फिफ्टी परसेंट केस अनसक्सेसफुल भी सक्सेसफुल होते हैं हॉस्पिटल के अंदर, सर्जरी के बाद भी बैक की प्रॉब्लम है, आती है वापस। जो टीका लगता है बैक हड्डी के अंदर, वो सात आठ महीने बाद उसका असर खत्म होता है ड्रग का, तो पेन वापस आ जाती है। तो मुझे था कि I want to fix this naturally. How can I fix naturally? It means I have to change my lifestyle, bending, I have to do and all this thing. तो डॉक्टर के पास पहुंचा, उसने मेरी बैक की एडजस्टमेंट के सेशन शुरू हुए हफ्ते में, एवरी डे पाँच दिन हफ्ते में, उसके बाद अगले एक महीने बाद तीन दिन हफ्ते में, फिर दो दिन हफ्ते में, करते करते मैंने साल के अंदर अपने परफेक्ट कर लिया, मतलब ठीक कर लिया। और जिम जिम तो मैंने तीन महीने बाद शुरू कर दिया जाना। जिम गया तीन, मैं 2011 लास्ट की बात है, पूरे साल बाद दोबारा जिम के अंदर। अब स्क्वाट तो मैं उतना हैवी नहीं लगा रहा था, अब बारी आ गई डेड लिफ्ट की। अब डेड लिफ्ट लगाते हुए, डेड लिफ्ट का इतना भी हैवी नहीं था, नॉर्मल 225 के आप सेवन एट रेप्स लगा रहे हैं, नॉर्मल रेप लगा रहे हैं, बस वही बात हुआ कि ऑलरेडी आपकी स्पाइन और डिस्क में प्रॉब्लम है जिसको आपने अभी हील किया है, अभी उतने टाइम नहीं हुआ मुझे, and I am what I am doing is lifting heavy again, लेकिन स्क्वाट नहीं, अब मैं डेड लिफ्ट कर रहा हूं। डेड लिफ्ट में वही बात दोबारा हो गई, कड़क आवाज, माय गॉड, मुझे मालूम था क्या हुआ लास्ट टाइम, तो मैंने उससे बोला मुझे घर ले जाओ, घर ले जाओ। वो क्या, क्या मैंने मुझे घर ले जाओ, that's the same process, same वैसे ही रात वैसे निकला, लाइक what. एंड थोड़ा पिछला एक्सपीरियंस था साल का, उसका यूटिलाइज करते हुए कायरोप्रैक्टर को अगले दिन मिला और एडजस्टमेंट शुरू की। और इस बार उसने जब उसने एक्सरे लिया, उसने बोला आपकी डिस्क थ्री पर पहुंची है, मतलब now you have L five and S one engaged in this stuff.
जो जिम का पागलपन होता है ना आपको, कभी आपको अंदर का मालूम नहीं what damage you are doing. बड़ा बाहर के मसल्स और बाहर की लुक के लिए आप अंदर की बॉडी जो है वो कैसे आपकी प्रॉब्लम में है कभी कभी नहीं मालूम चलता। जो ड्रग्स लोग लेते हैं ना, वो अंदर के सिस्टम को वैसे ख़राब कर रहे हैं, उनको मालूम ही नहीं अंदर क्या हो रहा है। बाहर से शॉर्ट टीका लगाई जा रहे हैं और अंदर क्या और की बॉडी उनको मालूम ही नहीं है। सिस्टम बंद हो जाता है कभी कभी। तो मैं तो रीढ़ की हड्डी की बात कर रहा हूँ, जो स्पाइन है वो भी दिखती नहीं आपको, कभी उसकी पेन किसी और लेवल पर होती है। तो व्हाट हैपन इज अगेन उसने बोला Guru Mann you have to you have to choose. अगर आप अगली बार आए तो you could be on the wheel chair और the last option would be surgery, क्योंकि you made very good decision कि जो सबसे लास्ट की ऑप्शन है सर्जरी और शॉट जो हॉस्पिटल में लगता है, उसको आपने इग्नोर कर कर कायरोप्रैक्टर की सर्विस ली। मतलब ये I am glad कि मैंने वो डिसीजन लिया कि मैंने हॉस्पिटल की जो सर्जरी की surgery is the last option for everyone, उसको सबसे पहले इस्तेमाल नहीं करना है, इसलिए मैंने वो सबसे पहले नहीं, उसके ऊपर गया ही नहीं और नेचुरल प्रोसेस पर गया। क्योंकि कायरोप्रैक्टर क्या करते हैं, वो आपकी बॉडी को हट घुमाते हैं, एडजस्ट करते हैं नेचुरली, जिसको टाइम में प्रोसेस स्लो है लेकिन वो सही प्रोसेस है, आपकी स्पाइन को एडजस्ट करना, आपकी गर्दन को एडजस्ट करना, यू नो दैट। तो और, और कायरोप्रैक्टर हाथ से करते हैं और कुछ नहीं करते वो, दस barely two second, five second, ten second, तो ये ट्रीटमेंट होता है। तो ये ट्रीटमेंट करते करते आप, तो जब मुझे दूसरी बार हुआ तो आई मैंने देखा कि अब मुझे ध्यान देने की ज़रूरत है। तो उसके बाद मैंने, क्योंकि मेरी L five and S one engage हो गई, S one is a sacrum, lower disc के नीचे जो आपकी, जहाँ आप कमर में पेंट बांधते हैं तो वो जो पेल्विक है ना आपका, तो वो नीचे का जो आपका टेल बोन जा रही है ना, उसकी एस फाइव इन्वॉल्व हो गई, सेक्रम एरिया। उसके बाद मैंने फिर वो प्रोसेस किया इस, एंड देन जिम, महीने बाद जिम वापस गया, light weight, light weight, light weight, deadlift को, डेडलिफ्ट तो मतलब नीचे डेडलिफ्ट के देखकर लगता था कि भाई नहीं नहीं, डर लगता था, तो वो चीज़ों को थोड़ा बंद किया। अब उसके बाद स्मिथ मशीन मैंने इस्तेमाल करनी शुरू की और स्मिथ मशीन में during doing again squats in 2013 I got back problem again. Third time, 10, 11, 12, third time again problem. I was so disappointed क्योंकि मेरा शूट आने वाला था और मेरी इंजरी हुई, and again back to chiropractor and he's like, Guru Mann, what's going on man, What's, you need to understand that, let me check, let me see what's going on. उसने बोला आपकी L4 L5 थोड़ी सी पहले से और ख़राब हुई है और L5 and S1 भी और ख़राब हुई है compare to x ray day one, मतलब तीन साल की एक्सरे की रिपोर्ट थी। Now you can work out barely few more years and you be done after that. Decide what you want to be. And then that's where I made U-turn. I made U-turn. I'm not going to lift to show that I lift heavy. I want to lift where my muscles are engaged, but bones and ligaments are not. इसका मतलब है मुझे माइंड मसल के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, मूव नहीं करना वेट। बैक बेल्ट का इस्तेमाल कर कर मैंने एक्सरसाइज बंद नहीं की, पहले तो बंद रखी है ऑलमोस्ट पाँच छः महीने, तो छोड़ो डेडलिफ्ट और स्क्वाट्स जैसी एक्सरसाइज से मैं दूर रहा, और लेग प्रेस जैसी और स्क्वाट प्रेस जैसी जो एक्सरसाइज है सपोर्टिव मशीन्स के ऊपर, उसका इस्तेमाल कर कर मैं एक्सरसाइज करता रहा। बैक में लोड नहीं था। Even lower abs, abdominal crunches, ये सारी एक्सरसाइज पेन करती थी। और उसके बाद प्लैंक्स को मैंने ऐड किया। तो मैंने उस रीहैब के दौरान प्लैंक्स को ऐड किया जो मैं घर कारपेट के ऊपर करता रहा हूँ, कैट एंड काउ जैसी एक्सरसाइज करता रहा हूँ, बैक स्ट्रेच करता रहा हूँ। मैं पिक्चर्स ऐड कर दूंगा तो आप उस पिक्चर्स को देख सकते हैं कौन कौन सी एक्सरसाइज मैं करता रहा हूँ ऑलमोस्ट। और ड्यूरिंग द पेन कोई मैंने पेन किलर या आइबुप्रोफेन जैसी दवाई का इस्तेमाल नहीं किया। मेरे पास आइस पैड होते थे और उन आइस पैड का इस्तेमाल मैं करता था पंद्रह मिनट हर दो घंटे में। सो एक दिन के अंदर लगभग मैं आठ से नौ बार आइस पैड का इस्तेमाल करता रहा हूँ। तो क्योंकि पेन होती थी तो पेन किलर नहीं, ice pad. I am mostly mentally strong and I all मैं कमिटमेंट, मेरी कमिटमेंट थी कि मैं नेचुरल तरीके से इसको क्योर करूँगा। और डॉक्टर का ऑप्शन लास्ट में है, तो अगर पानी सर से ऊपर चला जाएगा तो फिर मुझे ज़रूरत पड़ेगी। अभी मेरे पास है, पानी रोक सकता हूँ मैं। तो I made U turn, change my lifestyle, lifting lifestyle आज की डेट तक। और उसके बाद कायरोप्रैक्टर में पाँच साल लगातार मैंने रखा ठीक होने के बाद भी। और मेरी जो डिस्क की ओपनिंग थी वो बिल्कुल मतलब डिस्क की स्पेस ही खत्म हो गई थी ऐसे, मतलब नो स्पेस, ऐसा सिचुएशन था। And I build the space back and हमारी जितनी भी डिस्क है उसका गैप जो है वो पूरा सही है। ऐसा नहीं कि अब मैं लाइफ टाइम ठीक हूँ, लाइफ टाइम ठीक हूँ, लेकिन अगर मैं गलती करूंगा तो डिस्क कंप्रेस हो जाएगी, चाहे जैसे भी हो। मेरी डिस्क का साइज काफ़ी थिक है, तो मुझे ये बेनिफिट रहा है कि मेरी जो स्पाइन का जो थिकनेस है ना, वर्टेब्राज आपकी होती है जो डिस्क एंड वर्टेब्रा, वर्टेब्रा के बीच डिस्क होती है, तो मेरे वर्टेब्राज काफ़ी मोटे और चौड़े हैं, जिसका मुझे बेनिफिट मिला, क्योंकि अगर थोड़े छोटे होते, एवरेज बंदे से थोड़े से बड़े हैं, जिसका मुझे बेनिफिट नहीं। तीसरी बार मैं व्हीलचेयर पर होता, तो लकली मेरी बोन स्ट्रक्चर जो है जेनेटिकली उसका मुझे थोड़ा फ़ायदा हुआ, जहाँ से मैंने समझा और उसको यू टर्न किया। और और आज मैं ऐसा नहीं कि डेडलिफ्ट हैवी लगाता हूँ, मैं मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ती, मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर ज़रूरत है तो मैं सपोर्टिव एक्सरसाइज करता हूँ जहाँ पर मेरी बैक इन्वॉल्व ना हो, क्योंकि आपकी बैक कॉम्प्रोमाइज़ करती है जब बेंड करते हो। जब भी बेंड करते हो बैक तो होगी होगी इन्वॉल्व। तो इसीलिए I mostly do exercise based, जैसे रैक पुल जैसी एक्सरसाइज है उसमें मैं पूरा नीचे नहीं जा रहा हूँ, मेरी डिस्क कंप्रेस नहीं होगी। Keeping forms right, arch my back to make sure you know all this thing. उस पेन के दौरान में ट्रैक्शन की क्लासेस होती थी, आप गर्दन पीछे दो सेकंड तीन सेकंड गर्दन पीछे टेबल पर, जैसे इस टेबल पर लेट गया और गर्दन पीछे फेंक दी तीन सेकंड के लिए, तो वो हेल्प करती है आपकी नेक की और बैक की डिस्क को, क्योंकि आपका पॉस्चर ख़राब हो जाता है। डिस्क पॉस्चर ऐसे, अभी ऐसे हो तो ये पॉस्चर ख़राब होगा। तो मेरी पहले एक तो साल यही है कि मैं स्ट्रेट कुर्सी पर सीधा बैठूं। कार की जगह मैंने एसयूवी चलाना शुरू किया। एसयूवी में आप थोड़ा चेयर पोजीशन पर बैठते हो, कार में आप नीचे बैठते हो, तो वो चीज़ें मैंने उस समय काफ़ी चीज़ चेंज की है। और आज मैं बिल्कुल, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं ये बताना चाहता हूँ, अगर आप में से किसी की बैक की कभी प्रॉब्लम हुई है ना, जो कि होती है, वह नॉर्मल है, एक्सरसाइज के दौरान जब पैर फिसल गया आपका, कहीं गिर गए, स्पोर्ट्स में इंजरी हो गई, LOWER BACK की इंजरी कहीं भी हो सकती है, एक्सीडेंट हो गया तो आपकी बैक हिल गई, ऑल ऑफ सडन समथिंग अचानक कुछ हो जाए तो इट्स ऑलवेज पेनफुल। तो उसके दौरान आप मेडिकल हेल्प लेना, लेकिन ट्रीटमेंट नहीं, अवॉइड करना LOWER BACK की अगर सर्जरी वगैरह को। Lower back surgery should be, that should be the last option. You can go through those rehab exercises, change your sitting, standing, bending, lifting lifestyle. Once you do it, your body will heal automatic. And जब आपको समझ आ जाएगा ना, तो आप कम्युनिकेशन आपकी बॉडी से होती है कि आपको ये आगे कितना ये पत्थर उठाने की, ये सिलेंडर उठाने की ज़रूरत है ऑकवर्ड पोजीशन में, यू ऑलरेडी नो इट। ये स्मार्ट डिसीजन बाद में आप लेने शुरू कर सकते हैं। कर मैंने कर, किए थे पहले, मैं अरे कोई ध्यान नहीं, कोई देख रहा है तो ऐसा लगूंगा वीक है, किसी को दिखाने के लिए मैं लिफ्ट नहीं करना, वो कर चुके हैं पास्ट में। ऐसा होता है, यंग होते हो आप, you try to do, oh I can do more. Gym की लाइफ ही ऐसी है, I can lift, I am a strong guy. So सारे स्ट्रांग होते हैं, इंजरी जब हिट करती है ना तो आप थोड़ा सा स्मार्ट ट्रेन करते हो। तो आ, मैं बॉडी बिल्डर तो हूँ नहीं, ना तो मैं पावर लिफ्टर हूँ। So why do I have to punish my spine and lower back for this? I just need to engage my muscles, and that's a smart way.
वो तो आप 10 पाउंड के डंबल लगाएंगे और बहुत ही स्लो लगाएंगे, वो 100 के हो जाएंगे। You know that. Resistance add करेंगे और आपकी फॉर्म सही होगी, आप थोड़ी सी उसको ईसेंट्रिक कॉन्सेंट्रिक जो फॉर्म है उसका टेम्पो ऐड कर दो। एंड आई फो आई आई मुझे याद है कि I worked on the tempo, मतलब अगर मैं 225 पाउंड दो प्लेट, दो और दो चार प्लेट लगाकर लगा रहा हूं, तो अब मैं एक प्लेट में वही फील कर सकता हूँ टू दो जो डबल प्लेट में फील करते हैं। मतलब है कि मैं 50 किलो में वो फील कर सकता हूं जो आप एक किलो में करते हैं। The reason is tempo, you how slow you go, how slow you go up. वो जो टेम्पो है ना एक रेप का, कितने सेकंड में कंप्लीट कर रहे हो, वो आपके थोड़े से वेट को हैवी कर देता है। And that's what your muscle need. So एक माइंड मसल गेम जो मैंने ऐड किया और आ, इसके अंदर काफ़ी एक्सपर्ट हुआ LOWER BACK के ऊपर। तो आज की डेट के अंदर with the grace of God कुछ भी ऐसा नहीं आया। अगर फ्यूचर में आता है, I know how to deal with it and I can deal with it right away. So ये मेरी कहानी थी LOWER BACK INJURY पास्ट की। वर्स्ट इंजरी हुई थी मुझे, ऑलमोस्ट मैं व्हील चेयर पर जाने के क्लोज था, but made great U turn that time, lifestyle change किया, सब कुछ चेंज किया और आज 100% जो मेरा एक्सरे है स्पाइन का वो बिल्कुल सही है। और अभी मुझे कायरोप्रैक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऑलमोस्ट 5 साल हो चुके हैं मैं कायरोप्रैक्टर के पास गया नहीं। तो it's just how it is. Chiropractor would be the best friend first, सबसे पहला, एंड डॉक्टर विल बी या हॉस्पिटल और surgery will be your last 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 option. So यहाँ पर नेचुरल ट्रीटमेंट है कि अपनी स्पाइन को आप कायरोप्रैक्टर से एडजस्ट करवाएं लगभग 2 से 3 बार हफ्ते के अंदर और 1 से 2 मंथ तक। आइस पैड का इस्तेमाल करते रहें 10-15 मिनट तक, 3 से 4 बार दिन के अंदर। इससे आपकी पेन कम होगी, इन्फ्लेमेशन कम होगी, नहीं तो आपको पेन किलर खानी पड़ेगी। 1 घंटे से ज़्यादा बिल्कुल ना बैठें, हर 1 घंटे में खड़े हों और अपने हैमस्ट्रिंग को स्ट्रेच करते रहें। अपनी बैक को स्ट्रेट रखें जब आप चेयर पर बैठें, खाना खा रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, कार चला रहे हैं, और कोशिश करें बैक सपोर्ट का लुम्बर पिलो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं सपोर्ट के लिए। कुछ एक्सरसाइज है जो आप हर रोज आपको करनी पड़ेगी, रिहैब एक्सरसाइज घर में, घर के अंदर, वो है standing hamstring stretch, cat and cow, cat and camel जैसी एक्सरसाइज, एक्सटेंशन जैसी एक्सरसाइज आप घर पर कर सकते हैं, कोई इक्विपमेंट की जरूरत नहीं है आपको। इनके आप लगभग 3 सेट लगाएंगे हर एक एक्सरसाइज के। Arm leg raise, glute stretch, side plank, ये ऑलमोस्ट 6 एक्सरसाइज है जिसको आप रूटीन में आप ऐड कर सकते हैं और सुबह या शाम इन एक्सरसाइज का इस्तेमाल करते रहें।
उसके लगभग दो तीन हफ्ते के बाद गो बैक टू जिम। जी हाँ, और वहां पर कोई भी आगे झुकने वाली, साइड झुकने वाली एक्सरसाइज को बिल्कुल नहीं करेंगे। मतलब आपने फ्री वेट और क्रंचेस से दूर रहना है, डंबल्स और बारबल से दूर रहें। अभी अभी आपने वहां पर आइसोलेशन पर फोकस करना है। जो मशीन्स होती हैं यहाँ पर आप आराम से बैठकर एक्सरसाइज करते हैं, यूज हैमर स्ट्रेंथ, आइसोलेशन। और उसके बाद आप लगभग एक महीने बाद आप दोबारा फ्री वेट शुरू कर सकते हैं, स्क्वाट शुरू कर सकते हैं एक दो महीने बाद, body weight squat, empty barbell squat, light weight dumbbell squat, और धीरे धीरे वेट ऐड करते रहें। सो रिहैब एक्सरसाइज करते रहें, पहले घर के अंदर शुरू करें, उसके बाद जिम जाएं, जिम में रिहैब एक्सरसाइज करें और बस अवॉइड करना जो मैंने आपको प्रिकॉशंस बोले हैं। एंड आप दो तीन महीने के बाद you will be good to workout. और कोशिश करें बैक पैड वगैरह का इस्तेमाल करते रहें जब भी आप लेग्स और बैक जैसी एक्सरसाइज करते हैं। सो ध्यान रखें अपना जिम के अंदर ये इंजरी काफ़ी कॉमन है, डॉक्टर की एडवाइस जरूर ले सकते हैं, लेकिन you don't need medical treatment until unless पानी सर से ऊपर जा चुका हो तो। Alright, take care guys, Guru Mann, bye bye.